नमस्कार, मैं हूँ अरुण सिंह और आप देख रहे हैं Square Feat India. Covid ने जाने अनजाने में ही सही पर लगता है Mumbai के real estate की मदद की है। जी हाँ, मदद इस कारण क्योंकि real estate में जो घर बिक रहे थे Mumbai के real estate में, वो अब बड़े घर बिक रहे हैं। जी हाँ, पहले COVID के पहले real estate के Mumbai में जो घर बिक रहे थे real estate market में, वो छोटे घर थे। कहते हैं कि आमतौर पर तिरासी प्रतिशत घर जो 2021 में बिके, उसमें अधिकांश घर हज़ार स्क्वायर फीट तक के चले गए। जी हाँ, एक बहुत बड़ा आंकड़ा mumbai real estate के लिए। और इसके पीछे का कारण मैं COVID को क्यों कह रहा हूं कि ये मदद COVID की कैसे हुई। दरअसल जाने अनजाने में ही सही पर COVID ने मदद ज़रूर की है। COVID के आने के बाद, इसे pandemic डिक्लेयर करने के बाद लोगों को घर से ही काम करना पड़ रहा था, तो work-from-home एक, और दूसरा जो सबसे बड़ा कारण रहा है वो ये है कि ऑनलाइन स्कूल्स चल रहे थे, तो बच्चों के लिए और ख़ुद के लिए काम करने के लिए जो जगह चाहिए थी उसकी ज़रूरत लगने लगी। छोटे घर में रहने वाले जो लोग थे उन्होंने जो आने वाले निवेश किए वो इस हिसाब से किए कि उन्हें बड़े घर ले सके। उन्हें ऐसे घरों की तलाश उन्होंने की जिसमें वो एक कमरा या एक छोटा सा ही जगह सही पर वहाँ पर अपने ऑफिस को या बच्चों के लिए स्कूल की जगह बनाकर रख सके। हम ये सोच रहे थे कि सेकेंड वेव के बाद धीरे-धीरे ज़िंदगी लाइन पर आ रही थी, ट्रैक पर आ रही थी, पर सेकेंड वेव के बाद ये तीसरा वेव जो आ गया है ओमाइक्रॉन का, उसने एक तरीके से वापस से एक बड़ा ब्रेक लगा दिया है। और कहते हैं कि हालांकि Mumbai या महाराष्ट्र में अभी तक लॉकडाउन नहीं है, रेस्ट्रिक्शंस भले ही हैं कि रात की कर्फ्यू है, 144 है और 5 से ज़्यादा लोग एक साथ जमा नहीं हो सकते, पर फिर भी दफ्तर अब तक चालू हैं, लोग ट्रेन में जा रहे हैं, पर अधिकांश लोग जिस तरीके से नंबर बढ़ रहा है वो घर से ही काम कर रहे हैं। तो work-from-home, जैसा मैंने पहले भी कहा, ये एक बहुत बड़ा कारण है और ऑनलाइन लर्निंग एक बहुत बड़ा कारण है जो COVID के वजह से प्रचलन में आए और उनकी वजह से लोगों ने जो अपने घर खरीदने के डिसीजन में बदलाव किया। इतना ही नहीं, बिल्डरों को भी इस बात की भनक हुई कि लोगों को बड़े घर चाहिए, तो पिछले साल जितने भी घर मार्केट में आए आमतौर पर 26% बड़े हैं। जो न्यू लॉन्चेस हुए वो जो Mumbai में जितने एरिया के घर बनते हैं उससे 26% बड़े घर लॉन्च हुए। यानी ऐसे ऐसे जगह जहां हाफ बेडरूम जो हुआ करता था, अब हाफ बेडरूम Work-from-home के लिए और ऑनलाइन लर्निंग के लिए इस्तेमाल किया जाने लग जा रहा है। ये बहुत सारे रिपोर्ट्स भी हैं जो कह रही हैं कि लोगों को बड़े घर की ज़रूरत है। यहाँ एक और ट्रेंड जो मैंने कई बार देखा है और real estate agents से और बिल्डरों से बात करने के बाद पता चला है कि जिन लोगों के बड़े घर साउथ बॉम्बे की तरफ थे, साउथ Mumbai में थे, उन्होंने शायद अपने उन घरों को बेचकर थोड़े से नॉर्थ में, चाहे वो वेस्टर्न सबर्ब्स के हों या सेंट्रल सबर्ब्स के हों, वहाँ आकर उन्होंने बड़े घर ले लिए जहाँ पर उन्हें इस तरीके की प्राइवेसी मिल सके। हालांकि ये नंबर कितना है ये तो एक जांच का विषय है और हम इसे एनालिसिस, इस एनालिसिस को भी आपके सामने बहुत जल्द लेकर आएंगे। पर COVID के चलते बहुत से लोगों ने अपने घरों में भी फेर बदल की है और जो होम बायर्स हैं, जो उनके डिसीजन थे उसमें तो बहुत बड़ा बदलाव आया ही है कि उन्होंने, अधिकांश लोगों ने जब घर लेना चाहा तो वो बहुत बड़े घरों में गए, जबकि उनके अभी जो घर में रह रहे थे वो छोटे थे। तो बड़े घरों की चलन COVID के वजह से ज़्यादा घर बिके, बड़े घर Mumbai में, मैं ये कहूँगा। और रिपोर्ट और एनालिसिस और बिल्डरों का भी जो कहना है, बहुत सारे बिल्डरों ने भी यही बात मानी है कि work-from-home और ऑनलाइन स्कूलिंग ये सबसे बड़ा कारण रहा है कि लोगों ने बड़े घरों को चुना है उनके फ्यूचर investment के लिए। Square Feat India dot com ये एक real estate news वेबसाइट है और Square Feat India का चैनल है। हम हमारे चैनल और वेबसाइट के जरिए आप तक real estate जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। इसके अलावा ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे website Square Feat India dot com पर विजिट भी कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।